हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। Welcome back to deepabhati vlog। और गाइस मॉर्निंग का टाइम हुआ है तो मॉर्निंग के लगा लेते हैं झाड़ू, क्योंकि आज मैंने सुबह झाड़ू नहीं लगाई थी। थोड़ी सी मेरी पता नहीं आँख में ना कुछ प्रॉब्लम हो रहा था तो मेरी आँख भी नहीं खुली, पता नहीं रात को कीड़े ने कुछ काट लिया था क्या था। तो थोड़ा सा मैं आज लेट उठी थी क्योंकि रात को नींद नहीं आ रही थी, उसमें आँख में ना दर्द हो रहा था इस वजह से। तो सुबह मैंने आज झाड़ू नहीं लगाई थी, सोचा चलिए बाद में लगा लूँगी और अच्छे तरीके से ही झाड़ू को लगाऊँगी। आज ना मुझे कोने कोने की सफाई करनी है, क्योंकि क्या होता है कि हम जब डेली करते हैं तो वो थोड़ा जहाँ जहाँ मतलब जो सामान हट पाता है उसको हटा करके झाड़ू लगा लेते हैं, लेकिन डेली अच्छे से सामान को हटा करके झाड़ू नहीं लगाते हैं। तो अपने वाले रूम में तो मैं लगा कर आ गई थी और अब लगा लेती हूँ बेटे के रूम में। तो दोनों कमरों में लग गई है अच्छे तरीके से झाड़ू, बेड के नीचे जो जो फर्श की जो साइड में टाइलें लगी होती है ना, टाइलें मतलब जो किनारी बनी होती है उसमें, उसके ऊपर भी ना काफ़ी धूल हो जाती है अगर ठीक से झाड़ू ना लगाओ तो। तो उसको भी अच्छे से साफ़ कर लिया है। और ये देखिए सोफ़े जो है ना साइड में कर दिए हैं, इसके यहाँ से भी झाड़ू लगा लेती हूँ। जो सा कोना है ना सामने जो दिखाई दे रहा होगा, सो उधर ना सोफ़ा आ जाता है तो वहाँ पे लग नहीं पाती है प्रॉपर तरीके से, क्योंकि हटा करके तो डेली नहीं लगाई जाती है। तो मैं ऐसे ही बस झाड़ू वहाँ से घुसाती हूँ और लगा देती हूँ। तो चलिए पीछे सोफ़े कर दिए हैं मैंने, और बाकी अभी काम हुआ नहीं है मेरा। हस्बैंड तो चले गए थे, उनका काम हो गया था खाने पीने का, और बर्तन मैंने धो दिए थे। किचन का काम मतलब झाड़ू लगाने से पहले ही कर दिया था, और मैंने अपने बेड वगैरह सब बना दिए थे। और उसके बाद मैंने झाड़ू लगाने के बाद कर दी थी डस्टिंग। और अब देखिए सोफ़े के कवर जो है ना इनको भी झाड़ लिया है मैंने, क्योंकि झाड़ू वगैरह लगाई है और पूरे मतलब कल से ही ऐसे ही हैं, इनको झाड़ दो ना तो धूल मिट्टी भी हट जाती है और अच्छे तरीके से साफ़ भी हो जाते हैं। और ये ब्लैक है तो इसमें तो वैसे भी कुछ भी अगर डल गिर जाता है तो वो नज़र आने लग जाता है, अच्छा नहीं लगता है देखने में, और बहुत जल्दी ना गंदे भी दिखने लग जाते हैं। ये ब्लैक कलर कलर है तो सॉरी ये ना ब्लैक कलर है तो बहुत जल्दी गंदा नज़र आने लग जाता है। तो वहाँ का काम मैंने कर दिया है, डस्टिंग मेरी हो गई है। अब आ गई हूँ बेटे के रूम में। तो जो ये बेटे की अलमीरा है ना, छोटी सी, ये जो रैक है, रैक नहीं है अलमीरा ही है, इसमें बुक्स वगैरह रखती हूँ। तो जो ये ऊपर का ड्रॉर है ना, इसमें इतना गंद मचा रखा था उसने कि मतलब कुछ भी आता है, कितने सारे पेपर ऐसे ही पड़े हुए थे, पेंसिल के छील छील करके उसने ऐसे रखे हुए थे, कुछ भी सामान रखा हुआ था, मतलब जो रखने का नहीं है वो भी रखा हुआ था। और ये देखिए कितने सारा मतलब छोटा छोटा कचरा भी पड़ा होता है, उसको अभी तक आदत है छोटी छोटी चीज़ों से खेलने की। और ये डिक्शनरी है, ये डिक्शनरी मेरे पापा ने मुझे दी थी, तो बस एक याद के रूप में रखी होती है। तो काफ़ी सारे पे, पेन रखे हैं, मेरे मिरर्स रखे हैं जिसका डीआईवाई करती हूँ।
तो चलिए ये शीट ना बिछा करके रखती हूँ, जिसकी वजह से जो भी गिरता है, गंदा जो भी होता है वो इसके ऊपर ही होता है, अंदर नहीं होता है, जिससे ना मेरी मेहनत बच जाती है और आसान भी हो जाता है हर चीज़ को ऑर्गेनाइज़ करना। तो चलिए इसको ऑर्गेनाइज़ कर देती हूँ। आइए, और ये देखिए कितना क्लीन हो गया है, सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज़ कर दी हैं, जिसकी अपनी जगह है उसको वहाँ रख दिया है। एक्स्ट्रा चीज़ें जो थी वो वो मैंने हटा दी हैं यहाँ से। इतना ज़्यादा स्पेस भी हो गया है और क्लीन भी हो गया है और और ऑर्गेनाइज़ भी कर दिया है सारी चीज़ों को। तो चलिए अब आ गई हूँ मैं कि ये मुझे ना पौधों को थोड़ा सा पानी देना था, काफ़ी सारी धूल आ रखी थी, तो इनको ना मैं अच्छी तरीके से शार कर देती हूँ, क्योंकि अब थोड़ा गर्मी आने लगी है ना, तो एक और सबसे ज़्यादा तो बहुत ज़्यादा धूल उड़ रही है, तो पौधों पे ना बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी जमी हुई है। और ये मैं लेकर आई थी, ये मुझे बहुत पसंद आया था और बहुत टाइम से मुझे चाहिए था ये। इसके अंदर ना प्रेशर बनाया जाता है पानी को भर के, और फिर उसके पीछे ये जो है जहाँ से मैं दबा रही हूँ यहाँ से दबाया जाता है, और बहुत अच्छे तरीके से ना पौध पौधों को बहुत अच्छे तरीके से नहला सकते हैं और काफ़ी धूल मिट्टी निकल जाती है। तो मुझे ये बहुत पसंद आया।
इतनी सारी कलियाँ आ गई हैं इसमें, ये ये यहाँ यहाँ, और ये ये देखिए सर्दियों में तो फूल आया नहीं इसमें। और ये कितना प्यारा लग रहा है।
पौधों में पानी देने के बाद मैंने पोछा लगाया और उसके बाद कपड़े मैंने ना पहले ही धो लिए थे और उनको सुखा करके मैंने नहा लिया है। और नहा कर मैं आ चुकी हूँ, तो थोड़ा सा ये बेड ना मैं बेड मैंने कपड़े निकाले थे और आज जो ये मैंने सूट पहना हुआ है, प्लीज़ बताना कि कैसा लग रहा है। मुझे अच्छा लग रहा था, थोड़ा लाइट कलर का था और आज थर्सडे था तो मैंने येलो कलर का पहन लिया। ऐसा कुछ नहीं है कि मैं फास्ट रख, ऐसे ही मेरे आज मन में आ गई थी कि मैं आज थोड़ा सा चेंज करके कुछ पहनती हूँ, क्योंकि डेली अभी तो वुलन का ही पहन रही हूँ मैं। और चलिए मैं हाथ जोड़ लेती हूँ क्योंकि पूजा ना सुबह के टाइम ही हो जाती है, तो हस्बैंड सुबह पूजा कर जाते हैं तो मैं खाली उसके बाद हाथ जोड़ लेती हूँ। अगर वो नहीं करके जाते हैं तो मैं बिना नाश्ता करे ही फिर पूजा करती हूँ। तो चलिए मैंने धूप बत्ती लगा लेती लगा दी है और ना ऐसे लगा दो ना तो बाहर भी लगा देती हूँ मैं कभी-कभी, क्योंकि उससे ना पूरे घर में अच्छी सी खुशबू बनी रहती है। और अब कर लेती हूँ बाकी के काम जो छोटे-छोटे रह गए थे, जैसे डोरमेट वगैरह है, सो और कारपेट बिछाना है बेड के पास, वो रह गया है। और अपने बाल भी बना लेती हूँ, क्योंकि ये बाल ऐसे ही बने हुए थे, बस सुबह एक हल्का सा होता है ना, क्योंकि सोते हैं तो बाल ख़राब हो जाते हैं, और तभी बनाए थे मैंने। और उसके बाद अब बना लेती हूँ बाल, तो अच्छे से कंघी कर लूँगी, क्योंकि यहाँ पर नहीं करती हूँ मैं, ज़्यादातर बाथरूम में कंघी करती हूँ, क्योंकि बाल वहाँ गिरते हैं तो उठ जाते हैं, घर में ना पूरे घर में बाल हो जाते हैं, इस वजह से मैं अंदर नहीं करती हूँ। तो चलिए बाल तो मैंने बना लिए थे और अब बनाना है मुझे लंच, तो कर लेती हूँ लंच की तैयारी। और लंच में मैं बनाऊँगी आज कढ़ी तो ये ना गाँव से ही छाछ आई हुई थी, कहीं से आई थी, मतलब किसी ने दी थी ये, तो उसकी कढ़ी ना वैसे ही बहुत टेस्टी बनती है। हम घर में कितनी भी अच्छी दही बना करके कढ़ी बना लेना, उसका वो टेस्ट नहीं आता है। तो कढ़ी मैंने तड़, तड़का लगा दिया है कढ़ी को और एक साइड में बना लेती हूँ पकौड़ी, क्योंकि बिना पकौड़ी वाली कढ़ी ना अच्छी नहीं लगती है हमें, घर में तो हमारे किसी को पसंद नहीं आती है। मैं बाई चांस फिर भी एक बार को खा लेती हूँ और ना ही आज कोई पालक थी कि पालक डाल के बना दूँ, तो इसलिए मैं पकौड़े बना रही हूँ। और टाइम काफ़ी था मेरे पास लंच के लिए, क्योंकि बेटा तो थोड़ा लेट ही आता है, पर आज मुझे भूख लग रही थी क्योंकि आज मैंने सुबह ना ब्रेकफास्ट नहीं किया था, तो मैं सोच रही थी कढ़ी जल्दी से बन जाए और चावल बना के थोड़ा सा मैं खा लूँगी, लेकिन मैंने नहीं खाए थे कढ़ी बनने के बाद, तो बस थोड़ा सा फ्रूट ले लिया था और बेटे का वेट कर रही थी, तो उसी के साथ ही खाना खाया था मैंने। तो चलिए मेरी पकौड़ी भी बन चुकी है और अब एक साइड में चढ़ा देती हूँ चावल। तो चावल मैंने ऐसे ही चढ़ा दिए हैं पानी वाले, बस उसके अंदर थोड़ा सा घी डाल दिया है और नमक डाल के, और जितना उसको पानी चाहिए ना चावल को उतना डाल के बस दो सीटी लगा दूँगी और चावल ऐसे ही बन जाते हैं। ये वाले चावल ना बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो चलिए पकौड़ी बन गई हैं और इनको निकाल लेती हूँ। एक लॉट तो बन चुका है, अब ये डाल देती हूँ दोबारा से। हम सबको कढ़ी इतनी ज़्यादा पसंद है क्योंकि सबकी फेवरेट है ये, मतलब कोई नहीं कहता कि मुझे पसंद नहीं है, दो दो तीन तीन टाइम खा जाते हैं और खाना भी ना एक्स्ट्रा खाया जाता है ऐसी चीज़ों से। और गर्मियों गर्मियाँ जब आ जाएंगी, जो कच्चे आम की सब्ज़ी होती है वो मुझे बहुत पसंद है, मेरी फेवरेट है वो, जो कच्चे आम की सब्ज़ी बनती है ना खट्टी मीठी वो वाली। तो अब लगा लेती हूँ तड़का। तड़के के लिए मैंने डाल दिया है पहले थोड़ा सा ज़ीरा डाला है और ये जो साबुत वाली मिर्च होती है वो, और उसके बाद थोड़ी सी डाली है हींग, और तेल में ही थोड़ा सा मैंने घी डाल दिया था, तेल भी और घी भी। और अब डाल देती हूँ कश्मीरी मिर्च। इस कश्मीरी मिर्च से वैसे ही कलर इतना अच्छा आता है, तीखापन तो नहीं करती है ये, तो उसके लिए मैंने पहले ही जब पहले एक बार तड़का लगाया था तो दूसरी वाली मिर्च भी डाल दी थी, जिससे थोड़ा सा तीखापन आ जाए। आप लोग भी बताना कि आपके घर में किस किस को कढ़ी पसंद है, और क्योंकि वैसे तो अधिकतर हर किसी को ही कढ़ी पसंद आती है, बाई चांस ही होते हैं जि, जिसको ना पसंद हो, वरना हर किसी को कढ़ी पसंद आती है। तो चलिए मेरी कढ़ी भी बन के बस थोड़ी देर के लिए ना इसको पाँच मिनट के लिए पकाऊंगी मैं।
इधर बन गए हैं चावल और कढ़ी भी तैयार हो गई है। यहाँ रखी है कढ़ी दिन की, तो क्योंकि दोपहर को ही बनी थी तो ज़्यादा नहीं लगी थी, हम दो ही जने थे खाने वाले। और थोड़े से रखे हैं इधर चावल। और अब मैं बनाऊंगी रोटी।
थोड़े चावल रखे हैं, थोड़ी थोड़ी रखी है कढ़ी। तो और दिन में मैंने कोई भी वीडियो शूट नहीं किया था क्योंकि बेटा आ गया था खाना वगैरह खा के, बस थोड़ा सा लेट गई थी क्योंकि आज सुबह से ना मेरी, जब सुबह मैं सो के उठी थी तो मेरी आँख में ना यहाँ से, यहाँ आपको दिखाई नहीं दे रही होगी, ये वाली आँख लेफ्ट वाली, यहाँ से ना सूज रही थी वो, पता नहीं रात को कोई कीड़ा काट गया था या क्या हुआ था, लेकिन सुबह ना इसमें फिर दर्द भी हो रहा था। और आज मैंने जो सूट वेयर किया था ये वाला, बताना कमेंट्स करके बताना कैसा लग रहा था। मुझे तो अच्छा लग रहा था बहुत ज़्यादा। और कल मैं फर्स्ट लाइव गई थी, मुझे अभी आता नहीं है लेकिन मैं सीख रही हूँ क्योंकि मुझे नहीं पता उसमें क्या करना होता है, क्या बोलना होता है, कुछ नहीं पता था। हाँ, बस ज़्यादा टाइम के लिए नहीं गई थी, मैं ट्राई करना चाहती थी पहले क्या होता है कैसे होता है, लेकिन आगे से फिर से जाऊंगी मैं लाइव। और बेटे को लग रही थी भूख, तो चलिए उसको दे देते हैं खाना, थोड़ा सा खा लेगा अभी कढ़ी चावल खा ले पहले और उसके बाद पढ़ ले। इस कमरे में ना लाइट लगानी पड़ेगी गाइस, ये देखिए हमारी लाइट ख़राब हो रही है, ये बीच में से ख़राब हो गई है, चेंज करनी है। और यहाँ से भी हटा दी थी। चलिए इसमें ना थोड़ा अंधेरा अंधेरा सा रहता है। है आटा मांड के ये, और रोटियां मैं भी थोड़ा टाइम के बाद करूँ बनाऊंगी। और यहाँ इस साइड रख दी है मैंने दूध, अभी दूध वाला दूध दे करके गया है तो इसको उबाल देते हैं क्योंकि दूध ना ऐसा होता है कि आँख बसती है और दूध निकल जाता है। तो इधर दूध उबाल लेती हूँ तेज करके मैं, और मुझे थोड़ी देर के लिए यहीं पर खड़ा होना पड़ेगा। कपड़े फोल्ड कर लिए हैं मैंने और अब इनको रख दूंगी मैं अलमारी में रख देती हूँ इनको। और अब धो लेती हूँ बर्तन, क्योंकि थोड़े से बर्तन थे। एक अभी उसने खाना खाया है, खाना तो क्या थोड़ा सा खाया था, जो छोटी भूख लग जाती है। और चाय के बर्तन हैं और चावल का अभी कुकर खाली किया है, ये वाले बर्तन धो लेती हूँ मैं। चलिए, और रात के खाने के बर्तन तो बाद में ही धुलेंगे। ऊपर लाइट लगी है ना तो ये एकदम ऐसे सर पे आती है, फेस पे लाइट नहीं पड़ती है। ए हाँ अब ठीक है, क्योंकि इधर की लाइट सामने आती है इस वजह से। और हवाएं चल रही है ना तो होठ बहुत ज़्यादा फट रहे हैं। चलिए धो लेते हैं बर्तन। और मुझे भी ऐसा हो रहा है जैसे मैं सोई नहीं हूँ मैं आज, वैसे ऐसा लग रहा है आंखों में कितनी नींद है। लेकिन चलिए पहले काम कर लेती हूँ क्योंकि उसके बाद खाली रोटी ही बनानी होगी, तो मैं बना लूँगी रोटी फिर। अभी तो मैं बर्तन धो लेती हूँ।
कुछ बर्तन दिन के हैं, कुछ बर्तन अभी के हैं जो हमने चाय पी थी, क्योंकि आज मैंने दिन में बर्तन नहीं धोए थे जब लंच किया था तो थोड़े से ही बर्तन थे तब के। तो अब धो लेती हूँ सबको, सारे बर्तनों को, नहीं तो डिनर के बर्तन जब होंगे ना तो बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। और गाइस कल है शिवरात्रि, तो आप सबको हैप्पी शिवरात्रि मेरे पूरे परिवार की तरफ से और आपके पूरे परिवार को। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप व्रत रखते हैं या नहीं रखते हैं। मैं व्रत नहीं रखती हूँ क्योंकि मेरा व्रत किसी कारणवश छूट गया था। और चलिए अब मुझे खाली रोटी ही बनानी है और उसके बर्तन रह जाएंगे, तो बस आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.